Hi guys and welcome to Sonii's world. तो फ्रेंड, आज मैं आपको बताऊंगी कि चेहरे के बालों का क्या समाधान है और चेहरे के बालों से हम कैसे छुटकारा पा सकते हैं, यानी कि facial hair जो हम सबकी प्रॉब्लम है और facial hair हम सबके जो है वुमेंस की कॉमन प्रॉब्लम है। आजकल तो सभी के फेस पे बहुत ज़्यादा बाल आते हैं और मैं खुद इससे अपने facial hair मेरे फेस पे बहुत ज़्यादा आते हैं, पहले नहीं आते थे, अब आते हैं। तो मैं भी अपने facial hair से बहुत ज़्यादा परेशान हूँ और मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि मैडम facial hair पे कैसे, facial hair कैसे रिमूव कर सकते हैं, facial hair क्यों हो जाते हैं, इस पर आप वीडियो बनाओ। तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ कि facial hair से कैसे छुटकारा पा सकते हैं, क्या रेमेडीज़ है इसकी, समाधान क्या है और ये क्यों हो जाते हैं, इसके का क्या कारण होते हैं। तो फ्रेंड, इसका सबसे बड़ा पहला कारण है जेनेटिक। बहुत सारे लोग होते हैं, वुमेन्स होते हैं जिनकी बचपन से ही बॉडी पे, फेस पे बहुत ज़्यादा बाल होते हैं और उनके बचपन से ही बॉडी पे बहुत ज़्यादा बाल होते हैं, क्योंकि उनके जो मम्मी वगैरह होंगी या दादी वगैरह होंगी तो उनके फेस पे, बॉडी पे बाल होगा, जो कि जेनेटिक होता है और जो कि बचपन से ही उनके फेस पे, बॉडी पे बहुत ज़्यादा बाल होते हैं। और फ्रेंड्स, सेकंड थिंग है हार्मोनल डिसबैलेंस, यानी कि बहुत लोगों के जो स्पेशली हमारे हार्मोनल डिसबैलेंस होता है, जिससे भी हमारे जो फेस पे है बहुत सारे बाल आने लग जाते हैं, स्पेशली हमारा चिन एरिया, हमारे साइड्स, हमारे जो अपर लिप्स है वो कुछ ज़्यादा ही बड़े हो जाते हैं। फ्रेंड, हार्मोनल डिसबैलेंस होता है यानी कि हमारे हार्मोन्स का बहुत ज़्यादा बढ़ना या कम हो जाना। बहुत सारे हमारे जो हमारे अंदर दो तरह के हार्मोन्स होते हैं फ्रेंड, ये जो हार्मोन्स होते हैं वो होते हैं प्रोजेस्ट्रॉन एंड एस्ट्रोजन, और जो हमारी ओवरीज होती है वो टेस्ट्रॉन भी प्रोड्यूस करती है। फ्रेंड, एस्ट्रोजन एंड टेस्टोस्टेरोन हमारे जो मेल होते हैं उनके हार्मोन्स होते हैं। जब हमारी बॉडी में यानी कि फीमेल बॉडी में ये हार्मोन्स ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो हमारे को जो है facial hair आने लगते हैं। और फ्रेंड, जिनको पीसीओडी एंड पीसीओएस की प्रॉब्लम है उन्हें भी ये facial hair की प्रॉब्लम हो जाती है, यानी कि चेहरे पे और बॉडी पे बहुत ज़्यादा बाल आ जाते हैं। और फ्रेंड, इसका थर्ड रीज़न है गर्भ निरोधक गोली यानी कि ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स। उनसे भी जो है हमारे फेस पे, क्योंकि उनसे भी हमारे हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाते हैं, जिससे कि हमें facial hair यानी कि चेहरे पे अनचाहे बाल आ जाते हैं। और फ्रेंड, जो थर्ड रीज़न था कि हम बहुत ज़्यादा स्किन वाइटनिंग प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं। बहुत सारे लोग जो हैं वो स्किन वाइटनिंग प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं। स्किन वाइटनिंग प्रोडक्ट्स जैसे कि आपने मेरी अभी कुछ दिन पहले वीडियो देखी होगी तो मैंने बताया था कि फेयर एंड लवली पे मैंने अपना रिव्यू दिया था कि उसमें कितनी हार्मफुल प्रोडक्ट्स जो केमिकल होते हैं जो हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होते हैं। तो एक होता है स्टीरॉयड और होता है हाइड्रोक्विनॉन, जो ये इनके अधिक जो है इसको यूज़ करने से हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा facial hair आ जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा हमारे फेस पे, चिन पे, यहाँ पे साइड्स पे facial hair आ जाते हैं, चेहरे पे अनचाहे बाल आ जाते हैं। और फ्रेंड, नेक्स्ट रीज़न है कि बार बार अपने फेस पे थ्रेडिंग करवाना, वैक्स करवाना या ब्लीच करना, क्योंकि हाइड्रोक्विनॉन और steroid it's a kind of a bleach, तो आप उसको अवॉइड करें। ब्लीच हो बहुत ही कम करें और ब्लीच हो तो आप बिल्कुल ही ब्लीच को और ये जो वैक्सिंग वगैरह को हमेशा के लिए आप बोले बाय बाय। फ्रेंड, वैक्सिंग से एक तो हमारे फेस पे जो स्किन होती है वो लूज़ होती है और सेकंड थिंग कि आपके जो बालों फेस पे जो हल्के बाल होते हैं, पतले बाल होते हैं, अगर आप उसको वैक्सिंग करेंगे, ब्लीच करेंगे या थ्रेडिंग करेंगे तो आपके जो नेक्स्ट टाइम बाल आएंगे वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड होंगे। जब हम वैक्स करते हैं, ब्लीच करते हैं तो बहुत सारे लोग होते हैं वो अपने पोर्स को जो है बंद नहीं करते। जो वैक्स के बाद टोनर लगाना, एस्ट्रोजन जो है लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि जब भी हम वैक्स करते हैं, ब्लीच करते हैं तो हमारे स्किन के पोर्स खुल जाते हैं और इसमें इन्फेक्शन के होने की भी होती है जो संभावना होती है, इन्फेक्शन हो जाता है हमारे फेस पे और रेडिश हो जाते हैं, छोटे-छोटे दाने पड़ जाते हैं, ब्लैक हेड्स हो जाता है। तो वैक्सिंग से एक तो हमारे बाल तो रिमूव होंगे बट अगली बार बाल मोटे आएंगे और साथ ही साथ हमारे फेस पे बहुत सारे जो है इन्फेक्शन प्रॉब्लम हो जाएगी, ब्लैक हेड्स हो जाएंगे और छोटे-छोटे रेड रेड दाने हो जाएंगे। और फ्रेंड, बहुत सा-, सारे लोगों का मिथ होता है कि अगर हम फेस पे कोई सा भी ऑयल लगाएंगे, जैसे मैं बोलती हूँ कि ऑलिव ऑयल लगाओ, नारियल का तेल लगाओ या कोई सा भी ऑयल लगाओ, बादाम का तेल लगाओ, तो बहुत सारे लोग पूछते हैं कि ऑयल लगाने से तो हमारे फेस पे बाल आ जाएंगे। ऐसा नहीं है, ऑयल लगाने से ऐसा ब-, आपके फेस पे बाल नहीं आएंगे। सो फ्रेंड, एक रीज़न और है थायराइड। जिनको थायराइड की प्रॉब्लम है उन्हें भी बहुत सारे facial hair की प्रॉब्लम होती है। चेहरे पे अनचाहे बाल आ जाते हैं, बॉडी पे बहुत ज़्यादा बाल आ जाते हैं, जैसे कि मेल्स के आते हैं वैसे ही फीमेल्स के आ जाते हैं, बहुत ज़्यादा बाल आ जाते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा ऑड लगता है। बहुत सारे जो हेल्थ सप्लीमेंट्स होते हैं, क्योंकि उसमें मेल हार्मोन्स मिलाए जाते हैं, जिससे कि हमारे जब हम वुमेन खाते हैं तो हमारे बॉडी में मेल हार्मोन्स का प्रोडक्शन ज़्यादा होता है, तो हमें अपने बॉडी पे, facial hair पे, फेस, फेस पे बहुत ज़्यादा हेयर आ जाते हैं, तो वो भी आप अवॉइड करें। तो फ्रेंड, इसका सबसे अच्छा तरीका है, सब पहला तो है लेज़र। लेज़र बहुत अच्छा है, पर बहुत सारे लोगों को मिथ होता है कि लेज़र से पूरी तरह से हमारे बाल हट जाएंगे या कभी नहीं आएंगे। लेज़र बहुत ही आपके बालों का जो रूट्स होता है वो तोड़ता है, बिल्कुल अंदर तक काम करता है। एक से कुछ चार पांच सिटिंग्स होते हैं, डिपेंड करता है कि आपके बॉडी पे, फेस पे कितने बाल हैं और बाल का क्या है, बाल मोटे हैं, बाल पतले हैं, उनकी डायरेक्शन देखी जाती है, फिर उनके अकॉर्डिंग सिटिंग होती है कि कितनी सिटिंग में बाल चले जाएंगे। पर वो भी ये बोलते हैं परमानेंट रिडक्शन, नॉट परमानेंट कि आपके बाल चले ही जाएंगे। जैसे कि लेट्स से कि दस बाल आते हैं, उसके आफ्टर लेज़र आपके दो से तीन बाल आएंगे और बाल काफ़ी सॉफ्ट होंगे, मुलायम होंगे। आपके बाल की जो फ्रिक्वेंसी है वो आपके बाल आते थे पहले कि अगर एक महीने में आते हैं तो आपके बाल तीन से चार महीने में आएंगे और बालों के जो क्वांटिटी होगी, बालों का जो टेक्सचर होगा वो भी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा, मुलायम हो जाएगा। और जिसे कि आप अपने जो नेचुरल होम रेमेडी से, जैसे बेसन का उपटन हो गया और बहुत सारी चीज़ें हो गई, तो उससे भी आप रिमूव कर सकते हैं। और फ्रेंड्स सेकंड थिंग कि लेज़र ट्रीटमेंट हर किसी के अफोर्डेबल नहीं होता है, क्योंकि लेज़र ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा महंगा होता है। ये आपको पड़ेगा अगर आप फेस पे करवाते हैं, क्यों डिपेंड करता है कि आप किस किस उससे करवा रहे हैं, लेज़र ट्रीटमेंट किस क्लिनिक से करवा रहे हैं। तो बहुत सारे क्लिनिक होते हैं, उनके अलग अलग चार्जेस होते हैं और अलग अलग एरिया पे भी डिपेंड करता है। तो कम से कम ये पच्चीस से तीस हज़ार, चालीस हज़ार का पड़ता है, क्योंकि मैं भी अब नेक्स्ट जो ईयर, अभी नेक्स्ट ईयर मैं भी सोच रही हूँ लेज़र करवाने की, क्योंकि मेरे भी बहुत ज़्यादा facial hair आते हैं, तो इसलिए। बट जो जो नहीं अफोर्ड कर सकते, जो या अभी नहीं करना चाहते, बाद में वो सोचेंगे, तो उनके लिए कौन सा ऑप्शन बेटर है कि वो अपने facial hair यानी कि चेहरे के बालों से हम छुटकारा पा सकते हैं। तो फ्रेंड इस तरह से मार्केट में क्लिपर आते हैं, बहुत ही सस्ते होते हैं, ये 400 से 500 रुपये के होते हैं। और ये हमारे जितने भी facial hair साइड्स के हेयर होते हैं, हमारे चिन हेयर होते हैं, हमारे जो अपर लिप्स के हेयर होते हैं, हमारी आईब्रोज होती है, उसे ये हेयर रिमूव करता है। तो ये काफ़ी सेफ़ है, इससे ना आपके बाल जो है ज़्यादा बढ़ेंगे ना ज़्यादा घटेंगे। तो लेट्स ट्राई किए कैसे हम इसे यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको अपने फेस पे यूज़ करके दिखाऊंगी इसे। सो फ्रेंड आई होप आपको आज का जो facial hair यानी कि चेहरे के अनचाहे बाल कैसे रिमूव कर सकते हैं। फ्रेंड ये मैंने बहुत ही सस्ता है, ये आपको फिलिप्स का मिल जाएगा, आप किसी का भी खरीद सकते हैं। ये मैंने कल ही ख़रीदा है, तो ये मेरे को पड़ा था इलेवन डॉलर, यानी कि सात सौ कितने का पड़ गया, सात सौ आठ सौ का पड़ गया। तो आई थिंक एक बहुत अच्छा मेथड है। अगर आप फेशियल, अगर आप वैक्स भी करवाएंगे फेस पे तो वो भी आपको इतने का ही पड़ेगा। सबसे बड़ी बात है इस पर किसी तरीके का पेन नहीं होता। और ये आपने देखा, आपके मैंने लाइव दिखाया कि बिल्कुल किसी तरीके का पेन नहीं हुआ, मेरी स्किन पे किसी तरह की रेडनेस नहीं हुई, किसी तरीके के दाने नहीं हुए। क्योंकि अभी कुछ दिन पहले मैं पहले वैक्स ही करती थी अपने फेस पे, होममेड वैक्स, तो मुझे लगा कि मेरे फेस पे बहुत ज़्यादा दाने हो गए हैं और इनग्रोन की हेयर की प्रॉब्लम हो गई, यानी कि बाल बालों का डायरेक्शन है ऊपर की ना जाते हुए नीचे की तरफ डायरेक्शन जो हो गया, जिससे कि ऐसे लगता था कि मेरे बाल जो ब्लैकेट्स लगते थे और बिल्कुल काले काले से डॉट्स से लगते थे कि जो बहुत ही बेकार लगता था। और मेरे फेस पे छोटे छोटे दाने हो गए थे, रेडनेस हो गई थी और इससे वैक्स से हमारी स्किन भी लूज़ हो जाती है। तो मुझे सबसे अच्छा मेथड लगा, सबसे चीप, अफोर्डेबल और painless method for removing facial hair, कि चेहरे के अनचाहे बालों को हम कैसे रिमूव कर सकते हैं।
और अब बात आती है अगर आपके फेस पे बाल मोटा बाल आता है, यानी कि क्योंकि मेरे फेस पे यहाँ पे साइड्स में हल्के बाल आते हैं और यहाँ पे चिन पे आते हैं मोटे बाल, तो जिनके पूरे फेस पे बहुत ही ज़्यादा हैवी जो है हैवी बाल आते हैं, मोटा बाल आता है, तो they should go for laser treatment. Laser treatment करवाने के बाद आपके बाल ऐसे आएंगे जैसे कि मेरे रुआ टाइप का बाल आता है, तो आप ये क्लिपर से रिमूव कर सकते हैं। इस hundred and one percent safe and effective और बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है। तो आई होप आपको आज की होम रेमेडी जो ये मेरा पसंद आया होगा वीडियो की चेहरे के अनचाहे बालों से कैसे छुटकारा पा सकते हैं और क्या इसके रीज़न है कि हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा बाल आने शुरू हो जाते हैं, क्यों आते हैं, क्या कारण होता है। सो, ये आप ज़रूर ले सकते हैं, आप ट्राई कर सकते हैं। तो आई होप आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई होगी कि चेहरे के अनचाहे बालों से हमेशा के लिए छुटकारा कैसे पा सकते हैं। और मैं आपसे मिलूंगी किसी नई होम रेमेडी, नए डीआईवाई या नए किसी स्किन केयर के साथ। Till then bye bye and stay healthy, stay beautiful. Bye bye.